तो गाइस 2024 में YouTube की तरफ से एक नया अपडेट आ गया है yt studio app में, और इस अपडेट के बारे में अभी तक किसी भी बड़े यूट्यूबर ने वीडियो नहीं बनाया। फर्स्ट मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अपडेट क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। और गाइस ये जो अपडेट है अभी किसी किसी यूट्यूब क्रिएटर को ही मिला है, तो अपडेट क्या है वो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। सो गाइस जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि अभी तक आप यूट्यूब की ऐप से ही अपनी वीडियो को अपलोड करते थे। बहुत सारे क्रिएटर जो है यूट्यूब एप्लीकेशन से ही अपनी वीडियो को अपलोड करते थे, लेकिन गाइस यहाँ पर जो अपडेट आया है yt studio से अब आप अपनी वीडियो को भी अपलोड कर पाओगे, यानी कि यूट्यूब की तरह ही आप yt studio से अपनी वीडियो को अपलोड कर पाओगे। कैसे करना वो मैं आपको यहाँ पर लाइव प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ। काफ़ी सारे लोगों को ये अपडेट मिल चुका होगा और काफ़ी सारे लोगों को ये अपडेट अभी तक नहीं मिला होगा। तो यहाँ पे मैं आपको विथ प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ कि मुझे तो ये अपडेट मिल चुका है, आपको मिला है या फिर नहीं मिला, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। तो यहाँ पर आपको मेरे मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं आपको प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ कि अपडेट किस तरीके से आया और किस तरीके से आप अपनी वीडियो को yt studio app से अपलोड करोगे। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने अपने मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पर ऑन कर लिया। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो आज है 5 जनवरी 2024 और ये अपडेट आज ही मुझे मिला है। काफ़ी सारे लोगों को ये मिल चुका होगा। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने अपना yt studio app open कर लिया। जैसे ही मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल यहाँ पर ओपन है। तो गाइस जैसे ही आप यहाँ पर yt studio app को ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर टॉप पर जो जहाँ पर आपको बेल आइकन दिख रहा होगा उसके जस्ट बगल में आपको प्लस वाला आइकन दिख रहा होगा। यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो मैं गैलरी में चला गया हूँ, यानी कि यहाँ से मुझे जो भी video upload करनी होगी वो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ। जैसा सेम आप यूट्यूब में करते थे वैसे ही आप yt studio से आप अपनी वीडियो को अपलोड कर पाओगे। और यहाँ से मैं कोई भी एक वीडियो सेलेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो जैसे ही मैंने यहाँ पर वीडियो को सिलेक्ट किया तो यहाँ पर मुझे टाइटल लिखने का ऑप्शन भी आ गया है। इसी तरीके से आपको भी अगर ये ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा तो यहाँ से आप अपनी वीडियो को अपलोड कर पाओगे। यहाँ पे आपको टाइटल डिस्क्रिप्शन लिखने का ऑप्शन मिल गया। साथ ही साथ यहाँ से आप अपनी वीडियो को पब्लिक प्राइवेट करना चाहते हो तो वो भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको चार पांच ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। यहाँ से आप जैसे ही सिलेक्ट कर लोगे उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको मैं एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर वीडियो को एक अपलोड करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं एग्जाम्पल इस वीडियो का टाइटल लिख लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको अपलोड करके भी दिखा देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं जैसे ही नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो इस तरीके से आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑडियंस सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑडियंस सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट जैसे ही करोगे तो यहाँ पर आपकी जो वीडियो है वो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हो। और ये जो मैं कर रहा हूँ yt studio की ऐप से ही कर रहा हूँ, यानी कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने yt studio app से ही अपनी वीडियो को अपलोड करना स्टार्ट कर दिया। तो ये अपडेट अगर आपको भी मिल गया तो आप मुझे कमेंट करके बता देना, क्योंकि यार ये जो अपडेट है अभी किसी किसी यूट्यूब क्रिएटर को ही देखने को मिल रहा है। तो आपको ये अपडेट कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो सही तरीके से समझ में आ गई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।